Sir, surgical strikes, ये सवाल मैं पूछ रही हूँ, पतानी जवाब आप देंगे की नहीं, जो surgical strikes जिस दिन हुआ, तो कहा जाता है कि आपको live information दिया जा रहा था, आपको step by step पता था कि क्या हो रहा है, उस वक्त आप क्या सोच रहे थे, क्योंकि ये संभव था कि surgical strike operation successful ना हो, तब उसकी ज war mongering leader के तौर पर समझे कि आपने पाकिस्तान पर आक्रमंड किया, आप जंग छेड़ना चाते हैं, उस वक्त आपके मन में, क्योंकि ये पहली बार था कि as a prime minister, you were taking such a step, तो आपके मन में उस वक्त क्या था? देखे, जब उरी की घटना घटी, और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया, जलाया गया, उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था, और मेरे भी तर एक आक्रोस था, मैं बेचेन हो गया था, मैं केरल गया था, मैंने केरल में पब्लिक मीटिंग में इसका अजिकर भी कर दिया, किको मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था, लेकिन मैं एक लोगतंत्री की ववस्था का प्रतनी दिया हूँ, और मेरा व्यक्तिक्रद गुसा मेरा व्यक्तिक्रद आकरोस मरी व्यक्तिक्रद बेची नहीं इस प्राइब व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए मैं संतुनत समझता हूँ लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगातार चर्चाए की लेकिन मैंने अनुभव किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग ज्यादा लगी हुई है वे किसी भी हालत में इस परिस्तिति में देश के जवानों के मौरल के लिए भी उनको न्याय दिलान करें और मैंने का आप जीतना भी कर सकते हैं करिए अब सोचने में कमी मत करना फिर बैठके ताइक करेंगे कितना कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे मैंने उनको खुली छूट दी उन्हों बना प्लान किया वो लेके आए मेरे पास दो बार हमको डेट बदलनी पड़ी इस आपरेशन की क्योंकि मैं फूल सिकुरिटी चाहता था है अखिर कर आपरेशन ताइख हुआ मैं जानता हूँ कि यह बहुत बड़ा रिक्स था और रिस्क मुझे राजनी थी फाइदे और नुक्षान वारा रिस्क मैं कभी सोथता नहीं हूँ मेरे जवान उनका कोई नुक्षान नहीं हो रहा है क्योंकि वो हमारे शब्द पर जिंदगी लगाने लिए निकल पड़े हैं तो उसके लिए जो कुछ साधनों की जरूत थी उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए तक कि कोई तकलीफ नहीं हो दूसरा यह तह किया कि उन कि ट्रेनिंग होनी चाहिए तो ट्रेनिंग बड़े स्पेशल तरीके से की गई और वो भी सिक्रेश से मैंटेट करने तो स्पेशल ट्रेनिंग की गई उसमें भुभाग महां की अर्चने उसको भी देखा गया क्या-क्या रुकावटे आ सकती इमेजिनेशन करना उसकी भी चिंता की गई और मैं इन चीजों को मेरे लिए एक बड़ा लर्निंग एक्स्प्रियेंस था तो मैं भी उसको जड़ा बड़े चाहु से समय देखर करकर देखता था कैसे कर रहें क्या कर रहें और मुझे भी एक सिखनों को मिल रहा था फिर हम जब बैटे तो हमने देने कि क्या कि भई अब सो एंसो डेट हम करेंगे कौन कहां रहेगा उसका में टीम के लोग वह भी ताई किया और ताई यह किया कि सुर्योदय कि पहले हमारे लोग वापिस आ जाने चाहिए और मैंने इस परस्ट आदिश दिया था कि सफलता मिले या विफलता उसकी चंता कि लेकिन सुर्योदय के पहले वापिस आना है अब इस मों में पढ़ जाए और फिर लंबा खिजले आए जो भी करको क्या नहीं तहां बेड़ीन होनी चाहिए सक्सेसफुल मिशन सक्सेश्ट वूब भी फ़लो लिगे सुर्योदय के पहले वापिस हम नहीं सकता है हम भी फ करें किया तो और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था कि पता वेसना बड़ा रिच्की काम है तो चांट करके लोग निकाले थे इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भी गया था देश में भी आक्रोष था मैं लाइव कॉंटेक में था चीजे था लेकिन सुभे जानकारी आना बंद हो गया सुर्यदय होते तक मैं फिर बेचन होने लगा हूँ मैं मन में होता था कि क्या हुआ भई गंटे पर से कुछ ख़बर नहीं आ रही है पन्दा तो लगाता रही थी दिखले हैं पहले टुकड़ी ये दूसरी टुकड़ी ये ऐसा है लेकिन सुर्यदय होने के बाद भी मुझे ख़बर नहीं आने लेगी तो मैं थड़ा बेचन होने लगा अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उधर कॉम्मिनिकेट करूं कहीं और तकलिव हो जाए तो काफी याने करीब करीब सुर्यदय के भी एक घंटे के बाद वो समय मेरे बहुत कठीन था बहुत मुश्किल था क्योंकि मैं जिंदा लोटने के ख़बर सुनने के लिए में बहुता रात कि महां कितना नुक्षान हुआ वह बात का विश्य है लेकि मेरा जवान जिंदा लोटने मेरी पहली प्राद पिकता थे फिर एक खबर आई करीब घंटे भर के बाद कि अब वापिस हमारी सिमा में पहुंचे नहीं है लेकिन हमारी दो-तीन टुकडियां सेफ जोन में आ गई है लेकिन चलने निकलते और कोहीं रेंगते हुई निकलते तो समय लगेगा लेकिन अब हमारा सेफ जोन है इसलिए मैंने का फिर भी आखिरी व्यक्ति के पहुंचने तक मुझे खबर चाहिए लेकिन वो हम करीब सूरियोदे के बाद दो घंटे तक वापिस आने का करम चला और आखिरी व्यक्ति आ गया तो फिर हमने केमिने इंट कमिटे ऑन सीक्यूरिटे के मिटिंग बुलाई वह उनको अर्मी के लोगों ने आकर किसारा ब्रिट टिया उसके बाद पाकिस्तान को बताना एक leash हम कमिटे ने सीक्यूरिटे जगता है और पहले पाकिस्तान को तो पो आखिरा करना एसा हुआ है और उसके बाद मीडिया को पताना तो पकिस्तान के लोग टेलीफोन पर आते नहीं थे मीडिया को गैरा बज़े बुला लिया था मीडिया भी परिशान था कि भी ये क्या बात है बोलते नहीं कुछ बात करीब साड़े गारा पौने बारा बजे हुई तो बारा बजे फिर प्रेस को सारा देश को बताया तो मेरे लिए ये पल भाव थी एक प्रकार से एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पूरी तरह खुद इन्वाल था तो बारी नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से उपरेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना की शक्ति का मुझे एक नया परिचे हुआ थी हमारी सेना में ये जो सामर्थ है अधभूत है थी और मैं तो सर जोगा कर उनको नमन करता हूं कितनी बारी के से इतनी परफेक्ट ले उन्होंने प्लान किया और इसलिए घरव होता है हमारी सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक्स के अबजेक्टिव क्या थे क्योंकि अभी भी गुस्पैटी आ रहे हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिजम अभी भी है कश्मीर में वाइलेंस का स्टर अभी भी कम नहीं हुआ तो क्या वो एक डेटरेंट के तौर पर इस्तमाल किया गया था लेकिन उसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा है तो क्या सर्जिकल स्ट्राइक्स और भी होंगे या एक पॉलिसी बन गई है कि क्रॉस बॉर्डर हम करेंगे होट पर्स्यूट हम करेंगे पहली बात है कि इन चीजों को में मेडिया के सामने कहना उचित नहीं मानता हूं तो ठीक नहीं होगा मेरे लिए किस किस रनदीति से चलना कैसे चलना वो जिस तर पर होता है बहा हो रहा है होता रहा है दूसरा 65 के लड़ाई हुई विभाजन हुआ उस दिन भी लड़ाई हुई तो एक लड़ाई में पाकिस्तान सुधर जाएगा यह मुझे लगता है कि सोचने में बहुत बड़ी गलती होगी पाकिस्तान को सुधरने के लिए तो अभी और समय लगेगा